और इस वक्त की बड़ी खबर BJP की प्रदेश मुख्याले, इस वक्त सियम योगिया अदितनात पहुँच चुके हैं का लॉंच हुई BJP की भगवा टोपी लगाकर योगिया अदितनात यहाँ पर पहुचे हैं और क्या कुछ योगिया अदितनात खेуск, सुनिए हम सम का जुड़ाओ, हम सम को न केवल अपने रास्ट निस्टावर की समाज के अंतिम पायदान पर बैठे वे बेड़ान करता है दुनिया के ऐसे सबसे बड़े रास्मतिक दन के साथ हम सभी जुड़ करके अपने जीवन के सेवा के कारेकरण को आगे बढ़ाने का कारेप्राप्त कर रहे हैं इस उसर पर भारती जन्ता पार्टी के स्थापना दिवस की 22 वे वर्सकारण के उसर पर मैं पुरे प्रदेश भर के कोट कोट कारेकरताओं को हिर्दे से बढ़ाई देता हूँ अपने सुपानाई देता हूँ भायों मैंनों भारती जन्ता पार्टी की यात्रा देश और दुनिया के राजनितिक विस्लेश सकों के लिए कोटोल और अस्थरे का मिस्या है लेकिन यात्रा बहुत कुछ कह देती है राश्ट के प्रती हम सब की एक अविछिन निस्था अपने मुल्यों और आदर्सों के प्रती हमारी समर्पन का भाव और समाज के अंतिम पैदान पर बैठे वे उस ब्यक्तिकों जिसे पंडित तेंद्या रुपात्याजी ने जिसके लिए अंतोधय की बात की थी उस तक सासन की योजनाओं को पहुचाना हम सब की धे जीवन का एक धे है और उस धे को प्राप्त करने के लिए जो हम सब एक जोट होकार के कारे करते हैं तो वहाँ प्रतेएक नागरिक को सतस्पूर्थ भाव के साथ इस दल के साथ जोड़ने में सपन होता है आज भारती जनतापार्टी अपने यसर सी नित्रत्व, प्रधान मंत्री सी नरेदर मोदी जी, राश्तिय अध्यक्स सी जेपी नड़्डा जी के नित्रत्व में दुनिया के सबसे बड़े राज़निती दल की रूप में दुनिया के सामने लोग तंत्र के प्रती आम जन्मानस के मन में भी एक आस्ता का भाव पैदा कर रही है याद करिए भारती चंता पार्टी अनेक उतार चड़ाओं की स्यात्रा को आगे वढ़ाते थे कारिकी है तब भारती जन्संग की अस्तापना होती है भारती जन्संग के पीछे अस्तापना के पीछे का उत्देश से भी यही था कि हमें सत्ता की राज़निती नहीं बलकि हमें भारत के प्रती समर्पन का वहाव पैदा करने मारे लोगों को एक राजनितिक दल के रूप में आगे बढ़ाने का कारे करना है और उस समय जब तकालिन सत्ता धारिकल भारत की अखंडता के साथ खिलवाड करके कस्मीर को भारत से अलग करने की साजिस कर रहा था उस अस्थापना काल से भी अगर बल्दान देने के आउसिक्ता पड़ी यानि एक वर्स के अंदर ही अगर किसी दन ने उस समय अपना बल्दान दिया था तो भारती जन्संग के संस्थापक अध्यक्स दोग्टर स्यामा प्रसाथ मुखरजी ने कस्मीर के लिए अपने आप को बल्दान कर दिया था और जब भी आउसिक्ता पड़ी इस देश के अंदर आजादी के बाद का सबसे बड़ा संस्कृतिक आंदोलन से राम जनम भूमि के प्रती भारती जन्ता पार्टी की समर्पड का भारती जन्तापार्टी के कारेकरताओं के समर्पण पर कोई संदेश नहीं कर सकता है और यही नहीं जब भारत के लोगतंत्र का करा घोटने का कारे हुआ तो लोगतंत्र को बचाने के लिए भी अपनी दलिय लिस्टासियों पर उड़ करके लोगतंत्र के प्रतिम अपने समर्पनत का भाव व्यक्त करेंगे भारती जनसन को उस समय विसर्चित करके भारती जनता पार्टी का हिस्सा बना करके भारती जनसन ने लोगतंत्र के प्रति और भारत के प्रती अपनी निष्टा को भी देश और गुनिया के सामने बेक्त किया था जन्ता पार्टी के विभल प्रयोग के बाद जब 1980 में फिर से जन्ता पार्टी से अलग होकर के एक नए दल के रूप में अपनी यात्रा को प्रारम्ब करने की बात भी तो भायोगे नो वाती थी 6 अप्रैन 1980 थी जब भारती जन्ता पार्टी के रूप में इस एक तल का गठम होता है और उस समय सर्देय अटल बेहारी बाजपेई जी सिलाल किश अड़वाणी जी और भारती जन्ता पार्टी के उस समय के उन सभी महापुर्सों ने इस नए दल को देश की भावनाओं का प्रतिनित्व करने वाले दल के रूप में स्तापित करने का जो संकल्प दिया था सबसे बड़ी महामारी के दोरान आपने पुरे देश के अंदर इस बात को देखा है असी करोड लोगों को फिरी मैं रासन की सुद्धा मुलब्द करवाने का कारे किसी ने किया तो मौती संकार नहीं किया वायोगे लो इस सदी की सबसे बड़ी महामारी के दोरान 135 करोड लोगों के जीवन को कैसे बचाया जाना चाहिए दुनिया के अंदर करोना प्रबंदन का ये मॉडल प्रधान मंत्री मोधी जी के नित्रतों में देश और दुनिया ने देखा है फिरी में टेस्ट, फिरी में उपचार, फिरी में वैक्सीन 185 करोड वैक्सीन की डोजेज अब तक देश के अंदर उपलब्द कराई जा चुकी है ये फिरी में है जबकि दुनिया के अंदर इस वैक्सीन की बारी कीमत लोगों को चुपानी पढ़ लिए ये कोई सरकार फिरी में अपने लोगों को वैक्सीन नहीं दे रही है सिवाए भारत सरकार की और 80 करोड लोगों को फिरी में रासन की सुपधा भी है हर मामारी की अपनी एक तो सबसे खतरनाक उसका साइड इफेक्ट रहता था और रहता था कि बीमारी से जित्ती मौते होती थी उस से कई गुना मौते भूख से होती थी लेकिन पहली बार हुआ बीमारी से कम से कम मौते हो हर एक जीवन की रक्सा करने का भरपूर परियास हो लेकिन साथ साथ भूक से कोई मौद न हो और इसके लिए फ्री मैं रासर की सुखधा प्लब्द करवाने का कारियर आत्म निर्वर भारत की परिकल्पना को साकार करने के लिए ये उठाये गए गदम ये आज नए भारत की नए तस्वीर हम सब के सामने प्रस्तुत करता है